के धांग है है अधाथ है को अधा है है हलो फ्रेंड दस्वार्ट प्रेड्टूरियल में हमने सीखा था कैसे बैनाट इंग्लूड करते हैं अपनी अप्लिकेशन में और इन स्टेश्च्यल एड़ को कैसे कि अपने इंड करते हैं मैं अगर आपने लास्ट मेनी वीडियों नहीं देखी हैं तो कार्ट में लिंक दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है। वहां से फॉलो करके आप वह दोनु वीडियों देख सकते हैं। कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको एड़ मॉप एकाउंट होगे रहा का सारा चीज़े आपको समझा दिन थी किस तरह से एड़ मॉप पर अकाउंट बनाते हैं तो आप वो देख सकते हैं तो नेटिव एड़ लगबग बैनर एड़ के तरह से ही थोड़ा सा होता है काफी स इसमें कर लेते हैं तो चलिए हम अपना एड़ मॉप फोलते हैं और एड़ इनिट इसमें इंकलूड कर लेते हैं तो यहां पर एड़ इनिट हम करते हैं और नेटिव एड़ पर स्लेट कर लेते हैं इसमें काफी सारी चेंज़ेस हम कर सकते हैं इसमें स्माल मेडियम किसमें सेक्टमाईज हैं कर लेते हैं और इसको हम कस्तमाइज भी कर सकते हैं WETHOUT अपनी एप में कोई भी चेंज़ किये यहां से हम रवाज में भी कस्तुमाईज कर सकते हैं अगर हमें करते हैं चलिए हम इसको validate कर देते हैं और इसमें हम refresh rate को भी change कर देते हैं तो हम नेम देते हैं demo native and then save यहां पर आप देख सकते हैं unit ID हमें मिल चुकी है unit ID हम सेलक्ट कर लेते हैं और यहां पर वेट और हाइट यहीं भी डीपी में दे रख्ये कितने डीपी में हैं यहां पर को कॉपी कर लेता है एप सारी एड यूनित अडी पेस्ट कर लिया हमने और यहां पर इसको डन कर देते हूं अब आपर हमारे तीनों एड शू हो गया है चलिए हम अपने श्टूडियो पर चल एक्सेमेल फैल पर आजाते हैं और यहां से इसका ले आउट चेंज करते हैं लीनियर ले आउट कर देते हैं और इसकी ओरेंटेशन वर्टिकल कर देते हैं और यह एक सेमल को यहां से चेंज कर देते हैं इल्ड एट्स पर ओके चलिए अब हम यहां पर नेटिव एड को इंक्लूड करते हैं नेटिव एड व्यू रप कंटेंट हाइट रप कंटेंट ओके अब हमें यह थोड़ी से चीज़े इनिश्लाइस करने पूलेंगी तो सबसे पहले हैं इसको ग्राविटी दे देते हैं और यहां पर हम सेंट्रल होरिजॉंटल कर देते हैं इसको भी मार्जन टॉप से मार्जन देता हैं थोड़ा सा इसको और आई-दी पर वाईड कर देता है ehソ if you a voice मर्टी हम देता है सेकंड नेक्टु है ogóle मारा हुचपा है अब हमिसमे मारम जरनी ए house देता है आइड की यूनेट ID. यूनेट ID हम देते हैं जो हमने भी कॉपी किते हम यहां से स्लैक्ट कर लेते हैं और यहां पर पेस्ट कर लेते हैं माँ लास्ट लगाratos आपको बता था सैंपल आइड यूब्क करनी हैं यहां से हम नेटिव ऑप्सपरेस वाली में से इन से कोई से भी सेंप्ल आइडी स्लेक्ट कर लेते हैं और वो कॉप यूज करनी है हमें जब हम एमुलेटर पर वर्क करें तब अचलिया है कि हमारा इतना काम हो चुका है अब हमें यहां पर तोड़ा सा और इसमें चेंज करना है यहां पर हम इसको देते हैं 300 x 220 यहां पर तोड़ा सा यह एरर हो चुकी है इसको चेंज कर दाना तो अब हम सेटिविटी पर यहां पर इसको करते हैं यहां पर नेट्यू एक्सप्रेस एड्विव तो यह मारा नेट्यव एक्सप्रेस एड्विव आ गिया है इसका अबजेक्ट ने बना लिया अब हम इसको इनिश्यलाइज करते हैं यहां पर native nview equal अब typecast कर देते हैं इस को native express sideview में native express sideview and then find view by id r.id . second native अब दिया है इसको नेम दिया है second native तो किया हम इसको प्रोइड कर जेता है second native ओकी यह हमारा इतना काम हो चुका है है यह हमें से को क्या करना पादेगा add string अमें से को लोड़ आइड कर जाते है और new add request add request.builder add request.builder डॉर्ट बिल्ड कि यह मारे इतना काम हो चुका है कि जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि हमने अगरी इमिलेटर पर वर्क करेंगे अगरी इमिलेटर पर रन करेंगे तो हमें यहां पर यह चेंज करना है एड़ टेस्ट डिपाइस और एड़ रिक्वेस्ट डॉंट ड्रॉइस अमुलेटर यह हमारा पूरा काम हो चुका है और आप यह इंगे और आप फर्क करेंगे तो आपको इतना करना मैं अमुलेटर पर नहीं करूंगा तो इसको रिखाएँ करके अपना रियल डिवाइस फेस को रहा है और यह बटन जो हमने लास्ट वीडियो में बनाया था instantial add के लिए अब जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे यह आप देख सकते हैं instantial add यह पर show रहा है और यह से ने इसको klexe करा है second activity और यह हमारा negative add यहां पर show होगिए तो friends मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब पर दीजिए और इस वीडियो को यह लाग किजिए, thank you friends.